एक तरफ जहां गाजा में इसराइली सेना हमास से जंग लड़ रही है वहीं दूसरी तरफ लेबनान का हिजबुला उत्री इसराइल पर आग बरसा रहा है हिजबुला लगातार अपने मिसाइल और ड्रोन हमलों से आईडियाफ को गहरी चोड़ दे रहा है और इसके साथ ही यमन का हूती समंदर में पश्चमी देशों के जहाजों पर कहर बरपाने के साथ साथ इसराइल के इलिट बंदरगाह पर एराकी प्रतिरोधियों के साथ मिल और इस सब के बीच अब इसराइल को एक ऐसा जटका लगा है जो उसकी सुरक्षा के लिए बहुत बड़े खत्रे का संकेत है जी हाँ हम बात कर रहे हैं तेल अविव में हुए अमेरिकी दूतवास के पास हुए एक ड्रोन हमले की 19 जुलाई 2024 की रात को तेल अविव में अमेरिकी दूतवास के बेहद ही करीब एक बहुत बड़ा धमाका हुआ ये धमाका एक ड्रोन अटैक की वज़े से हुआ और इस हमले में एक व्यक्ति मारा गया है जबकी आठ लोग घायल हुए हैं इन में से चार लोग ड्रोन की पहशत में आ गए थे और इस हमले को लेकर इसराइली सेना का कहना है कि वो पूरे मामले की जाच कर रही है वहीं दूसरी तरफ जब ये ड्रोन तैल अविव में घुसा तो इसराइल के एर डिफेंस सिस्टम भी इसको इंटरसेप्ट नहीं कर पाए और ना ही हवाई हमलों क साइरन तक बजे और इस हमले को लेकर यमन के हूती का कहना है कि उसने तैल अविव पर ड्रोन से हमला किया है और ये अटैक गाजा में उत्पीर इत्फिलिस्तीडियो के समर्थन में है इस हमले को लेकर हूती के प्रवक्ता ब्रिगेडियर जनरल याया सारी ने बयान भी द नफ्द सिलाह अल meglio मुस्यर फू वहीं दूसरी तरफ इस हमले के बाद तेल अवीव के मेयर रॉन हुलडाई ने पूरे शेहर में हाई अलर्ट जारी किया है उन्होंने अपने बयान में कहा कि युद्ध अभी भी यहीं है और हम आगे के लिए पूरी तरहा से तैयार हैं आपको बता दे कि तेल अवीव में जिस बिल्डिंग के ऊपर ये ड्रोन हमला हुआ है वो बेन यहुदा स्ट्रीट पर है और जिस ड्रोन ने इस बिल्डिंग पर हमला किया वो समुद्र के रास्ते बेहद ही कम उचाई से उड़ते हुए इस बिल्डिंग पर आगिरा हाला कि अभी तक ये साफ नहीं हुआ है कि इस ड्रोन ने कैसे इसराइल के सभी एर डिफेंस सिस्टम को चक्मा दे दिया आपको बता दे कि इस हमले का एक वीडियो भी सामने आया है जिसमें ड्रोन के फटने से पहले उस से आवाजे आ रही है वहीं इसराइली मीडिया ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि कई ड्रोन इस इलाके में गिरे हैं लेकिन इसराइली सेना ने अभी तक इसको लेकर कोई साफ जानकारी नहीं दी है लेकिन इस ड्रोन को लेकर एक बड़ा खुलासा हुआ है दरासल एक मीडिया रिपोर्ट में दावा किया गया कि ये ड्रोन रियेसेंब्लिंग करके बनाया गया था जो हिजबुला का है वहीं तेल अविव में ये धमाका हुआ तो उसके बाद इसराइली मीडिया ने ये भी दावा किया कि अमेरिकी सेना ने कथित रूप से इसराइल की तरफ बढ़ रहे चार ड्रोन्स को मार गिराया था हाला कि इस दावे को लेकर भी कोई ठोस जानकारी सामने नहीं आई है थक्ष्ण एड़करों डे दे लुकरों को प्रेशों आई है झाल झाल